भ्रष्टाचार की जड़ें किस कदर सिस्टम में व्याप्त है, ये किस प्रकार ईमानदार पुलिसकर्मियों की राहों का रोड़ा बनती है, यही सोनी लिव पर आई वेब शो अंदेखी की कहानी है। ये वेब शो सत्य घटना से प्रेरित बताया जाता है। ये उस समाज की झलक देता है जहां धन बल के आगे कानून के नुमाइंदे भी नतमस्तक हो जाते हैं। कहानी का आगाज सुंदरवन में एक पुलिसकर्मी की तफ्तीश से होता है। हत्या के संदिग्ध दो महिला आदिवासियों की खोज में डीसीपी घोष यानी दिव्येंदु भट्टाचार्य मनाली आता है। उधर मनाली में रिसोर्ट के मालिक और रसूखदार पापाजी यानी हर्ष छाया के बेटे दमन यानी अंकुर राठी की शादी की तैयारियां हो रही है। हर वक्त नशे में धुत रहने वाले पापाजी के लिए हर समस्या का उपाय बंदूक की गोली है। उनसे ज्यादा खतरनाक उनका दत्तक पुत्र रिंकू यानी सूर्या शर्मा है। वह पापाजी के हर आदेश की तामील करता है। अमेरिका से लौटे दमन ने खुद को आपराधिक गतिविधियों से दूर कर रखा है। शादी से पहले आयोजित पार्टी में नशे में चूर पापाजी एक डांसर पर बंदूक की गोली चला देते हैं। कैमरामैन यानी अभिषेक चौहान उस घटनाक्रम को रिकॉर्ड कर लेता है। मारी गई डांसर आदिवासी लड़की है। पापा जी को बचाने की कोशिश में रिंकू किस प्रकार सबूतों को मिटाता है, डीसीपी घोष की ईमानदारी किस प्रकार उसके राहों का रोड़ा बनती है, कहानी उस संबंध में है। दो राज्यों की पुलिस की तकरार किस तरह मामले को पेचीदा बनाती है, उसे भी संजीदगी से लेखक ने उठाया है। एक दृश्य में रिंकू कहता है कि इनका न कोई आदर है न आधार कार्ड। यह देश की गरीब लाचार महिलाओं के प्रति सोच को अच्छी प्रकार से वर्णित या कथित करता है। निर्देशक आशीष आर सिंह कहानी पर पकड़ बनाए रखते हैं। अभी तक सीधे सादे किरदारों में नजर आए हर्ष छाया पापाजी के किरदार में जचते हैं। सिस्टम में व्याप्त भ्रष्टाचार से लड़ते हुए डीसीपी के किरदार में दिव्येंदु भट्टाचार्य प्रभावित करते हैं। दबंग रिंकू बने सूर्या शर्मा और आदिवासी लड़की बनी अपेक्षा पोरवाल सहित बाकी कलाकारों ने भी अपने किरदारों साथ न्याय किया है। क्या है बुरा वेब शो के मेकर्स के लिए अपशब्द और गालियों का इस्तेमाल नया ट्रेंड है। बेवजह के संवाद और बेवजह की जबरन ठूसी गालियां बहुत चुभती है। यही नहीं, अब तो गालियों का भी नया नामकरण होने लगा है, जो बेहद गैर जरूरी नजर आया। अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ ये लापरवाही विषय को हल्का बनाती है। अदाकारी शो की खासियत इसके कलाकार ही रहे, अधिकतर कलाकार लोकप्रिय नहीं है। इसके बावजूद अभिनय में सभी ने अच्छा काम किया है। दिव्येंदु ने सबसे बेहतरीन काम किया है। इसके अलावा अभिषेक चौहान, अपेक्षा पोरवाल, अचल, अयन, राजेंद्र सिंह सभी ने शो की कहानी के मुताबिक खुद को बेहतरीन तरीके से पेश किया है। ये शो दर्शाती है कि अगर कहानी में दम है तो चर्चित चेहरों के बावजूद एक अच्छे प्रोजेक्ट को आकार दिया जा सकता है। एक अलग तरह के क्राइम देखने वालों के लिए अच्छा विकल्प साबित हो सकता है।